जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम। आज इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूं कि इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना, लास्ट तक जरूर देखना कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको उन पहलुओं के ऊपर बात करूंगा। आप सबको पता है कि वन रैंक वन पेंशन की बात करें, एमएसपी की बात करें, तो इसके लिए लंबा चौड़ा आंदोलन चल रहा है हमारे जवान जेसीओ के द्वारा। और जब से 20 फरवरी 2023 से जब से ये आंदोलन शुरू हुआ है, तब से अगर बात करूं तो हमारे जैसे या मेरे जैसे और जितने भी सोशल मीडिया वाले भाई हैं, जितने भी कवरेज वहां पे कर रहे हैं जंतर मंतर पर, तमाम सभी सैनिक भाइयों ने अफसर लॉबी को गद्दार बताया, कहा कि अफसर लॉबी है जो वो वही हमारा हक मारती आई है। उसके बारे में जब हमने थोड़ी सी और बातचीत करी तो हमें पता लगा कि जनरल सतबीर साहब ने जिस समय जंतर मंतर पे धरना प्रदर्शन शुरू किया और उन्होंने जंतर मंतर पर ही जवान जेसीओ को साथ में लेकर के बोला कि मैं आप लोगों का आपका हक दिलवाऊंगा। जवान जेसीओ का हक दिलवाने की बात करते करते जनरल, जनरल सतबीर साहब जो है अफसरों के झोली में, यूं कहूं कि अफसरों की झोली में जो है वो अधिकांश जो है अधिकार दे गए और हमारे जवान जेसीओ का हाथ खाली रह गया। ऐसा हमने सुना है और ऐसा मैंने मैंने नहीं, बहुत सारे पत्रकार भाइयों ने यही चलाया और यही सुना भी था। और आज तक भी, आज तक भी हमारे जवान जेसीओ यही बोलते हैं कि हमारा हक जो है वो सरकार ने मारा, हमारा हक जो है वो हमारे अफसरों ने मारा, हमारा हक हमारे अधिकारियों ने मारा। और शायद इसी वजह से आज जवान जेसीओ और अधिकारियों के बीच में एक लंबा चौड़ा जो है वो गैप बनता जा रहा है, एक दूरियां बनती जा रही हैं। लेकिन यह भी सच है कि सेना के अंदर जो अधिकारी है या जो ओआरस हैं, जवान जेसीओ हैं, यदि वो एक साथ होकर के काम ना करें तो देश किस स्थितियों में जा सकता है, देश किस परेशानियों में जा सकता है, बहुत अच्छे से समझ रहे हैं जो मैं कहना चाह रहा हूं। आज सेना के अंदर रहते हुए हो सकता है अनुशासन के नाम पे आप लोगों तक ये या जवान जेसीओ तक ये दबाव रहता हो कि आपको अपने हक की आवाज बोलनी भी नहीं है और बोलने पर आप लोगों के साथ अच्छा बर्ताव ना किया जाता हो, माना। लेकिन इसका दुष्परिणाम कितना निकलता है कि जवान जेसीओ अफसर के बीच में आज जो लंबी चौड़ी खाई निकल रही है, उसका दुष्परिणाम कितना घातक हो सकता है, उसको भी हमें समझना चाहिए। और साथ ही साथ मैं बता दूं, मेरे ये कहने का मकसद ये कतई नहीं है कि हमारे जवान JCO के साथ गलत नहीं हुआ या हमारे जवान JCO का हक नहीं मारा गया। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, मैं मान रहा हूं कि हमारे जवान JCO का जो हक है वो मारा गया है, उन्हें उनका हक मिलना चाहिए। मैं लगातार कह रहा हूं ये बात को, और ये भी कह रहा हूं कि जनरल सतबीर साहब जो जवान JCO की अगुवाई कर रहे थे, उनके हक की बात कर रहे थे, उन्होंने गद्दारी की होगी, मैं ये भी मान लिया। लेकिन हमें being a Indian, being a भारतीय होने के नाते हमें यह भी देखना होगा कि आज इन परिस्थितियों में जो स्थिति आज पैदा हो रही है कि जवान JCOs और अपने अधिकारियों के बीच में जो लंबा चौड़ा जो गैप बनता जा रहा है, जो नफरत के बीज बोए जा रहे हैं या नफरत जो बढ़ती जा रही है, वो हमारे देश को कितना नुकसान पहुंचा सकती है। मैं अपने आप को अगर बात करूं, एक पत्रकार होने के नाते मेरा कोई मकसद नहीं होना चाहिए कि मैं अपने चैनल की टीआरपी बढ़ाने के लिए सिर्फ उल जुलूल वीडियो बनाऊं या किसी की बुराई करूं और किसी की अच्छाई करूं। हमारा प्रयास ये होना चाहिए, जिस किसी का हक मारा गया है तो उसको उसका हक दिलवाने का प्रयास हो, और साथ ही साथ देश में शांति बनाने का भी काम हम लोगों का होना चाहिए। आज जिस तरीके से जवान JCOs और अधिकारियों के बीच में जो दूरियां बनती जा रही हैं, जो गैप बनता जा रहा है, जो नफरत बढ़ती जा रही है, हमें उसे भी कम करना है और उसके साथ साथ अपने जवान JCOs भाई का जो हक मारा गया है उसे भी वापस लौटवाना है, उसके लिए भी प्रयास करना है। सिर्फ एक पहलू के ऊपर काम करना सही नहीं है कि जवान JCOs के अगर वन रैंक वन पेंशन की बात करूं, एमएसपी की बात करूं, केवल इनके लिए वीडियो बनाऊं और अधिकारियों को गालियां देता रहूं, अधिकारियों को भला बुरा कहता रहूं, तो वो भी सही नहीं है। क्योंकि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो जब लोग देखते हैं, समाज के लोग देखते हैं, तो कहीं ना कहीं यदि बहुत गहरा असर छोड़ती है समाज पर, तो हमें इन चीजों को भी ध्यान में रखना है। आप सबको पता है कि मेरी बात होती है, लेफ्टिनेंट कर्नल है गुरप्रकाश, अधिकारी हैं, और बहुत सारे बहुत सारे जवान JCOs उनकी वीडियो को देखते हैं, रिएक्ट करते हैं अपने अपने हिसाब से, सबके अपने विचार हैं। OROP आंदोलन में, अभी रेल रोको आंदोलन के लेकर अगर बात करूं तो बहुत सारे हमारे जवान JCOs भाई ऐसे थे जो उनका सपोर्ट कर रहे थे रेल रोको आंदोलन का। बहुत सारे जवान JCOs भाई ऐसे भी थे जो इनका सपोर्ट नहीं कर रहे थे। जो सपोर्ट नहीं कर रहे थे, देखिए समझने की बात है, मैं फिर कह रहा हूं, समझना है पहले हम सबको। जो सपोर्ट नहीं कर रहे थे वो ये कह के कि सपोर्ट नहीं कर रहे थे कि हम नहीं चाहते कि हमारी आ, हम अपने किसी भी सिविलियंस को परेशानी पहुंचाएं, या फौजियों का ये काम नहीं है, सैनिकों का ये काम नहीं है कि वो रेल रोको आंदोलन करें।
मैं खुद इसके समर्थन में कि रेल रोको आंदोलन नहीं करना चाहिए, और सिर्फ फौजियों को नहीं, किसी को भी, किसी को भी ये नौबत नहीं आनी चाहिए कि उसको रेल रोकनी पड़े, संसद के ऊपर घेराव करना पड़े या रेलों को जलाना पड़े या किसी भी तरह से इस तरह का प्रोटेस्ट करना पड़े जिससे हमारी आर्थिक व्यवस्था को नुकसान पहुंचता हो या जिससे हमारी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचता हो। मैं कहता हूं नहीं करना चाहिए। लेकिन यह भी सच है कि बिना आंदोलन के हक नहीं मिलता है। आप सबको पता है भी जिस तरीके से ट्रांसपोर्टर भाइयों के लिए, ड्राइवर भाइयों के लिए जो कानून निकाला गया, उसको काला कानून का नाम दिया गया और तीन दिन की हड़ताल की गई थी, एक दो तीन, आज तीन तारीख है और उसका फैसला निकल के आ चुका है कि रेल रो-, अ, क्या नाम है, रेल रोको कह रहा हूं, माफी चाहूंगा, कि जो, अ, ड्राइवरों की जो हड़ताल थी वो खत्म हो गई है। लेकिन क्या सरकार यही चाहती है कि हमारे देश के सैनिक भी इस तरह का काम करें तब आप उनको उनका हक दोगे? खैर, मैंने लेफ्टिनेंट कर्नल गुरप्रकाश का वीडियो चलाया था और उन्होंने मेल किया था सरकार को, पीएमओ को, कि रेल रोको आंदोलन को तुरंत रोका जाए। इस वीडियो के ऊपर आठ बजे का मैंने उनसे लाइव भी लगाया था और उसके अंदर बहुत सारे 99% सैनिक भाइयों का या यूं कहूं कि जवान जैसे भाइयों का कमेंट था कि अफसर लोभी होती गद्दार है, अफसर ऐसे होते हैं वैसे, मतलब आप समझ रहे हैं जो मैं कहना चाह रहा हूं कि उन्होंने अफसरों को बिल्कुल दरकिनार करते हुए वो कमेंट किए थे। और कुछ एक भाई तो मुझे यहां तक कहेंगे कि आप इनसे बात ही मत करो। मैं उनको कह देना चाहता हूं कि क्यों बात ना करें हम उनसे। चैनल किसी एक पक्ष का नहीं है, मैं फिर बता दूं, केवल जवान JCOs का नहीं है, केवल, अ, अधिकारियों का नहीं है, हर इस चैनल पर ये फौजियों का चैनल है, सैनिक भाइयों का चैनल है, तो इसके अंदर तमाम रैंक के आदमी अपनी बात रख सकते हैं, जिसको जिस भी तरह के अपने विचार रखने। देखिए ना यार, हमारे हाथ में पांच उंगली हैं तो पांचों बराबर नहीं है ना, तो सारे जवान बराबर हैं, ना सारे JCOs बराबर हैं एक जैसे हैं, ना सारे अधिकारियों के विचार एक जैसे हैं कि भाई सारे अधिकारी एक जैसे हैं। हमें समझना होगा और हमें एक दूसरे से बात कर कर के ही निष्कर्ष निकाल सकते हैं, बिना बात करे निष्कर्ष नहीं निकलेगा। जब वो वीडियो मुझे लगता है कर्नल साहब ने जो लाइव था उसके बाद के कमेंट शायद देखे होंगे, उन्होंने आज जो कमेंट किया है वो भी मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। उन्होंने आज फिर दो कमेंट किए हैं वीडियो के ऊपर और मेरी उनसे बात हुई है उस कमेंट के ऊपर। पहले मैं आपको वो कमेंट दिखा देना चाहता हूं। अब, अब देखिए, मैं वो आपको दो कमेंट दिखाना चाह रहा हूं जो लेफ्टिनेंट कर्नल गुरप्रकाश साहब ने किए हैं। देखिए, पहला कमेंट आपको नजर आएगा, उन्होंने लिखा है, घर घर जाओ, फौज में मत जाओ। घर घर जाओ, कहो फौज में मत जाओ। बहुत बड़ी चीज लिखी है, समझने की जरूरत है हमें यहां पर सबसे ज्यादा। साफ लिखा है घर घर जाओ। इन्होंने ये बताना चाह रहे कि सुझाव दिया है कि हमें जवान JCOs को वो प्रोटेस्ट ना करें तो क्या करें, वो सुझाव है ये। घर घर जाओ और कहो कि अब फौज में मत जाओ। मतलब ये कौन कह रहा है? लेफ्टिनेंट कर्नल गुरप्रकाश जी ने बोला है कि घर घर जाकर के कहो कि अब फौज में मत जाओ। Is the best solution I can think of if no one is listening in Indian democracy. यदि भारतीय लोकतंत्र में हमारी कोई भी नहीं सुन रहा है, हमारी किसकी, जवान JCOs की, जो जंतर मंतर पर अपनी अगुवाई कर रहे हैं, जंतर मंतर पर आंदोलन कर रहे हैं, यदि उनकी भारतीय लोकतंत्र में कोई भी नहीं सुन रहा है तो वो घर घर जाकर के साफ कहो कि हमें भारतीय सेना में नहीं जाना है, या घर घर जाके कहो कि फौज में मत जाओ क्योंकि सम्मान नहीं है। एक और कमेंट है, मैं वो भी दिखाता हूं आपको। ये देखिए, पिछले 10 साल से हम ईसीओज, एसएससीओज, डब्ल्यूएससीएस की मिलिट्री रैंक की इनइक्वालिटी की बात कर रहे हैं। इनकी फुल फॉर्म के साथ मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले लिखा है ईसीओज, इमरजेंसी कमीशन्ड ऑफिसर्स। दूसरा है एसएससीओज, ये है शॉर्ट सर्विस कमीशन्ड ऑफिसर्स। तीसरा है डब्ल्यूएसई, ये है वुमेन स्पेशल एंट्री। इनके अंदर जो इनइक्वालिटी, जो असमानताएं हैं, उसके लिए ये लगातार बात कर रहे हैं। पिछले 55 साल से कोई पेंशन या OROP नहीं मिल रही है। साफ लिखा है इन्होंने कि पिछले 55 साल से कोई भी पेंशन या कोई भी OROP मतलब वन रैंक वन पेंशन नहीं मिल रही है। और अब अग्निवीर पे डिबेट शुरू हो गई है, तो कैसे हम फौज की इज्जत बरकरार रख सकते हैं। जय हिंद लिखा है। तो आप इस मतलब आप समझ सकते हैं बेहतर तरीके से कि इन्होंने क्या लिखा है कि जो जवान जैसे जो OROP आंदोलन जो चल रहा है उसकी कोई इज्जत नहीं है अब, इसलिए घर घर जाकर के साफ कहो कि फौज में मत जाओ। और पिछले 10 साल से ये लगातार बात कर रहे हैं जो इनइक्वालिटी है, जो असमानताएं हैं उसके लिए।
और अब उसके बावजूद लिखा उसके बाद कि अब जो ये अग्निवीर आया है उसके ऊपर डिबेट शुरू हो गई है। लगातार इस तरह के मुद्दे सरकार लाए जा रही है जिसपे कहीं ना कहीं हमारे फौज की बदनामी हो रही है, हमारे सैनिकों की बदनामी हो रही है। ये दो कमेंट पढ़ने के बाद मैंने इनको फोन किया है, मैंने इनको फोन किया है और बोला है कि आपने जो लिखा है कि फौज में मत जाओ, बहुत बड़ी बात लिख दी आपने ये, इसको लेकर के मुझे आपसे चर्चा करनी है। दूसरी बात, जो लाइव हमने लगाया था उसके अंदर भी बहुत सारे कमेंट थे जो केवल अधिकारियों को टारगेट करते हैं, इसको लेकर के भी मैंने इनको बोला था, इन्होंने समय दिया है आज फिर आठ बजे का, आज फिर शाम के आठ बजे, सही आठ बजे एक बार फिर गुरप्रकाश जी लाइव आएंगे और उनसे फिर सवाल करेंगे कि आपने इतनी बड़ी बात लिखी कि घर घर जाकर के कहो कि फौज में मत जाओ, उसको लेकर के ऐसा क्यों या उसके पीछे क्या रीजन है। दूसरा सवाल रहेगा कि आपने मेल किया था, आपने मेल किया था पीएमओ में कि रेल रोको आंदोलन को रोका जाए, तो यह भी उपाय बताएं कि अब हमारे जवान जैसे क्या करें। अब हमारे जवान जैसे चुप बैठ जाएं, शांत बैठ जाएं, रेल रोको आंदोलन नहीं करें तो करें क्या वो? उसके लिए भी मैं चाहूंगा गुरप्रकाश साहब ये वीडियो आप तक पहुंचेगा, आप वो भी उपाय जरूर बताएं कि हमारे जवान JCO भाई को क्या करना चाहिए कि उनको उनका हक मिल सके, उनका भी सम्मान मिल सके। या तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी की वो केवल मांग कर रहे हैं, पैसा नहीं मांग रहे हैं, तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी की मांग कर रहे हैं, उनको वो मिल सके। बस इस वीडियो को मैं यहीं तक रखूंगा। इस वीडियो में यही जानकारी देना चाह रहा था कि गुरप्रकाश जी ने अभी दो कमेंट किए हैं, वो मुझे लगा आप तक पहुंचाने चाहिए। और आज रात को आठ बजे फिर एक बार से कर्नल साहब लाइव आएंगे और उनसे फिर हम सवाल शुरू करेंगे। जय हिंद, जय भारत।